इशा अम्बानी और फ्री अंका चोपड़ा की राह पर चले कपिल शर्मा 24 को यहां उमडेगा पूरा बलिवुड कॉमेडी किंग कपिल शर्मा ने गरलक फ्रेंड गीनी के साथ 12 दिसंबर को जालंधर में शादी की थी इस शादी में कपिल के कुछ करीबी दोस्त और रिष्टिदार ही शामिल हुए थे शाही शादी के बाद कपिल ने जालंधर में रिसेप्शन भीड दिया था इस बीच ऐसी खबरे आ रही हैं कि कपिल जल्द ही मुंबाई में एक ग्रेंड पार्टी देने वाले हैं खबरों की माने तो कपिल शर्मा मुंबाई के जे डब्यू मेरे एक्ट में 24 दिसंबर को ग्रेंड रिसेप्शन पार्टी देंगे जानकारी के मुताबे कपिल शर्मा ने इस शांदार पार्टी में बलिवुट से लेकर टेलिविजन की दिगज हस्तियां शामेल हो सकती हैं कपिल शर्मा के सितारों से करीबी रिष्टे हैं जिसकी वज़ए कपिल का कॉमेडी शो रहा है कपिल के शो में अमिता बच्चन से लेकर शाहरों खान तक पहुँचे थे ऐसे में फिल्मी हस्तियों के शरिक होने की उम्मीद जताई जा रही है कपिल शर्मा ने दो रिवाजों से गिनी चतरत के साथ शादी रच्चाई थी पहले हिंदू रिती रिवाज से शादी हुई उसके बाद गिनी चतरत के घर सिक रिती के अनुसार आनंद कारज किया श्री गुरुवार ग्रंत साहब की हाजिरी में कपिल ने गिनी के साथ चार फेरे लिए और अरदास की इससे पहले आनंद कारज के कुछ वीडियो सोशल मीडिया पर भी वाहल हुए थे कपिल शर्मा और गिनी की शादी 12 दिसंबर को जाल अंधर के होटेल कलब का बाना में संपन्न हुई थी शादी में कपिल और गिनी के करीबी रिष्टेदार और दोस्त शामिल हुए थे कपिल ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शादी की तस्वीरें शेर भी की थी इसके बाद हुई पार्टी में कपिल हरे रंग की शेरवानी पहने नज़र आए वहीं कपिल की दुलहन गिनी ने लाल कलर का लहेंगा पहना था शादी के वेरियन पर भारी सेक्योरिटी लगाई गई थी शादी के दो दिन बाद ही कपिल शर्मा ने अपने होमा टाउन में रिसेप्शन पार्टी दी थी रिसेप्शन में कपिल मरून कलर की शेरवानी पहने थे जबकि गिनी ने गोर्डन कलर का लहेंगा पहना हुआ था कपिल की शादी और रिसेप्शन में टीवी जगत से भी कई सितारे पहुँचे थे रिसेप्शन पर गिनी और कपिल ने केक भी काटा था